एलो माइडियर रिस्टुरेंट वेलकम तू मैथ क्लास क्लास फूर्थ एक्सरसाइज यूनिट एट एक्स इस्टीमेट्स रिस्टुरेंट आज हम आपको इस्टीमेट के बारे में बताएंगे यह जैना इसमें एक्नियर्स हैं उन्रेट और यह थाउजन और भी जैनला कहीं तक भी आपनिकल सकते एक रिस्टुरेंट्स के लिए अश्वाद से ट्ृक सर्टु करें यह नवरा वु ہ्वाब के करेंड़ हो ख bless रहूँंब हम उस्से इस्तेमाल नहीं करेंगे एक अलग से मैतर इस्तेमाल करें एक नई ट्रिक है जो आपको शिकाएंगे और तो जी देखें इस्टीमेट का मतलब होता है किसी भी क्वांटिके कोई भी क्वांटिटी होती है ना उसके अप्रोक्सिमेट यानकि उसके लगबग जाना अनुमान लगाना अब आउट है ना तो इस्टीमेट देखें जैसे कि हम आपको बताएं जो हमारा एक ऐसे लाइन ड्रों कर लेता है कि लाजी और इस पर जीरो वन 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ऐसे डालेके ने शक्ताइब तो इसे हम नंबर लाइन पर सोब करते थी तो देखिए जो फाइव है फाइव बीच रहेगा तो इसमें जो भी नंबर है हमारे पास वह नंबर या तो जीरो की पास रहता है या फिर टैन के पास रहता है अगर फाइव है या फाइव साथ इक है तो टैन के पास रहेगा तो जीरो की साइट रहेगा तो जीरो बोली जाएगा मैं फिर को की तो आफो ini सरथ योख कि वागव है कि फैन तो अगर आपके पास प्रूंत है तो आपके पास rap कि यह बन घंग 100 और अगर आपके पास कितने रुपीज है तो हम ऐसे पढ़ते थी ऐसे करते थी इसे तो इसके लिए हमने एक अलग से तरीका निकाला है जिसे आप देखिए कि इस्टिमेट करने के लिए हमें करना होता है किसी भी संग्या को जो भी नंबर होता है उसे रांडिंग करना होता है नियरेस्ट तो देखिए स्टुद्ट क्या करेंगी सथ से पहले नियरेस्त ट्रेश्ट थैवर्ट थैण्च नियरेस्त थैड़रेस्त थै़र्ड थैट्ट देखिए मेरेश पैल थाव सरेंट और कि देखिए इस तरह किससे आप सको निकलवाता है अगर अधिक हो जाए फिर लैक टेल लैक यह भी निकलवा लेता है तो यह इस तरह के भी कोश्चन आते हैं सबसे पहले हमने यह देख लिया मों और स्परपुं प्रीक सब्सक्रांदी मेरेस्ट अगर हमारा कोश्चन हो ज्यानपूर्वक सुने अगर हमारे समचेशन आपको कहरा है कि नियर वें टैन को शान अंन्यारा यह को टैन तो स्टुडेंट 10 कह रहा तो हम वन्स प्लेस पर देखता है वन्स प्लेस पर अगर हंड्रेड कह रहा तो टैन प्लेस पर देखते हैं अगर थाउजन कह रहा तो स्टुडेंट प्लेस पर देखते हैं हंड्रेड अगर स्टुडेंट थाउजन तैन थाउजन कह रहा तो स्टुडेंट आप थाउजन प्लेस पर देखेंगे तो आपको इतनी बहस उन्समें आ गई तो ध्यान रखें अगर जितने भी कोश्चन कह रहा है को स्टुडेंस टैन कहरा है एंड्रेड कहरा थाउजन कहरा है तो आप उससे एक पहली प्लेस वैल्यू देखेंगे है न जो भी वह कह रहा है उससे पहली एक place value देखेंगे इस बात को ध्यान रखें कोस्टन में पूछा गया भाई नीरास हंड्रेड निकालो तो आप क्या देखेंगे तो टैन प्लेस पर देखेंगे क्या है अगर कोस्टन कह रहा है कि ten thousand present कि निकालिये*** तोह थोजेंट पर देखेंगे अगर वह कह रहा है कि 10,00,000 राउंड ओप किसी है ना तो आप क्या करेंगे रनग पर देखेंगे अगर कोशन कह रहा है कि व्य हंड्रेर्ड नियर एस्ट मईंसी करोर बताईये है ना तो आप क्या कहीं पर देखेंगे 10 लैक पर देखेंगे तो इस तरह आपको समझ में आ गया होगा स्टुडेंट की हम अगर जो भी कोशन पूछता है उससे पहली प्लेस वैल्यू को देखते हैं कि उस प्लेस वैल्यू पर क्या डिजिट लिखी हुई है ठीक है यह बहुत असान है अगर आपने दो दो तीन बात हैं सिर्फ अगर आपने यह ध्यान पूर्वक समझ ली है ना तो आपको पूरा कोशन संगें में जाएंगा ठीक है जी कि सबसे पहले स्टेप क्या ए जो भी कोश्ण कहे रहा है आपको 10 प्लेस के नीर्स टैं कह रहा है अंडoking पहला है ठीक है तो यह तो आफ उससे प्लेस वैल्यू देखे एंग जो भी डिजिट जो भी नंबर आपको दी गई है उसमें छीजिए बात सुंदिन मागे आपको अब ध्यान दें नीरस 10 10 यह होती हैं वाड़ हैं हैं 100 गृटन कि तीन जिरो होती हैं तूंट्ट में कि तीरी अउन थैन तरह कि दूस जीरों कि तीरों होती हैं प्रफोर तो आपको यह याद रखनी है ठीक है भई टैन में जिरू होती है थाउजंट में तीन होती है और इसी तरह आप जिरू याद रखेंगे तो आपने पहले स्टेप में क्या याद रखा है और नुष्ट आपने फिलिटेप एक लाज़ता कि यह को नित्माब में अबयाद रखेंगें तनस स्टेप में में एक जिरो होती है और थाजन्ट में तीन होती है और तैन्स तॉजन्ट में 40 है अब आपको देखना क्या यह इस ट्रेंट यह भी ध्यान रखिए है अब जो इस्टेप है जी आपको देखना है देखिए जीरो वन टू थ्री फोर यह काउंटिंग है आपको जिस नंबर पे भी कह रहा है आप प्लेस पर देख रहे हैं थाउजंड प्लेस पर देख रहे हैं तो इस्ट्वेंट आप क्या देखेंगे यह संग यह डिजिट देखेंगा कि जीरो है है यह कि यह टो रहे हैं ठीक है कि क्या लिखा वाय सभी वाम इस चैनल लीक रखवी है जरूर लिखी होगी है फ्लेस पर टthing प्लेट ब्रूराइज कोई ने कोई कोई एक यह भी दाईक से लिखी ऑगी होगी तो हमने सब्सक्राइब तो नहीं होगी तो फिर मालजीरों होगी तो इस तुट्रेंट आप इन्हें ध्यांधा रखी की में अगर आप अगर उस प्रुस्षें से फोर तक कोई डिजिट है कि जहां भेंगे इन के इंप्रूटेंट बात कुछ भी आड़ नहीं करेंगे जो next प्लेस हैं प्लेस में कुछ भी अड़ नहीं करेंगे कोई भी एड़ नहीं करेंगे ठीक है अगर आपकी प्लेस पिप्लेस पे 5689 है तो आप नेक्स्ट जो प्लेस वैल्यू है आपकी जो नेक्स्ट प्लेस वैल्यू है उसमें वन एड करेंगे क्या करेंगे सिर्फ वन एड करेंगे समझाने में थोड़ सा आपको बड़ा सा लग रहा हो गए लेकिन अगर एक बार सुझ में आ जाएगा तो फिर कुछ वियाद रखने की और सब्सक्राइब बहुत आसानी से और तो आपको विखना और जीरो से पोर थो आप प्लेस में कुछ बेड नहीं नहीं करेंगे । है liksom जो गजिस आप रहें ना जिस प्लेस में वह पूच रहा है तो 10 तो उसमें वन एड कर देंगे क्या करें तो क्या करेंगा आप उनमें वन एड कर देंगे अब ध्यान रखिए जब आप किसी भी नंबर को राउंड ओप करें तो आपको कुछ बातों बाते ध्यान रखनी ताकि आपको पता चल सके कि अंसर सही है अगला अगर नियर स्टेंड कह रहा तो वन्स प्लेस पर हमेशा एक जीरो आएगी वन्स प्लेस जरूरी है कि वन्स प्लेस पर जीरो होगी अगर हंड्रेड कह रहा तो वन्स ओर टैंस जब आंसर आएगा वन्स ओर टैंस वाले दोनों प्लेस पर जीरो आएगी ध्यान रखें जब आंसर आप देख लें अगर वन्टू आपका भूल से आगया कोई भी डिजिट आगी या नहीं तो आप समझ लें कि आपका आंसर गलत है इसी परकार जितने भी वह पूछता है है ना उतनी ही जीरो आपके बढ़ती हुई चली जाएंगी तो देखिए हम आपको एक थोड़ सा एक्जम्पल देखने बता रहे हैं है ना महां लीज़े नियरस हंड्रेड नियरस टैंग कह रहा है और नियरस टैंग यह है जी है ना तो नियरस टैंग कहरा हूं स्प्लेश पर चैक करते हैं यह सहरे हैं तो प्लेश किया डिजिट लिखी जीरो सा फोर यह फाइव से नाइन है तो हमने देखा कि यहां चीनए पाइव से नाइन के बीच की डिजिए दिट है अगर एट है तो निजो नेक्स्त प्लेस ए इस उ तो हम इसमें one plus करें गए nine one ten और एक बात और बताई कि हमने यह बधार वंस कहरा आए अगर तो यह इसकी zero लगा दे हमने बता था अभी आपको कि अगर निरस 10 कहरा तो फैस पे एक नाइंटी एट जो है वह नीरेस्ट अगर इसे टैन करें तो हंड्रेड है जी है ना नीरेस्ट का है राउंड ओप कितना हो गया हंड्रेड हो गया टैन का ठीक है अब देखें इसे और देख लेते हैं अगर यहां 50 वाल है तो यह वन से टैन्स है तो इस्टुडेंट आप प्लेस पर क्या है जीरो है देखें पर प्लेस पर जीरो जीरो सा प्वर तक के बीच की डिजिट के बीच में तो वन है तो हम नेक्स्ट में कुछ भी प्लस नहीं करेंगे नहीं करने के और जो वंस नियरस टैन है तो वन स्पेस पर जीरो आजाई गी और पाइव कफाइव ऐसे ही सेम रहेगा इस में कुछ बैट नहीं होनेंका जो अगर जीरो से फोर तक कोई भी डिजिट है वन्स प्लेस पर तो उसमें कुछ ब्याड नहीं होने का वह सेम की सेम डिजिट रहेगी तो इस प्रकार आपको यह समझ में आ गया होगा तो सब दूसरा वाला देखते हैं नियरेस्ट है हंड्रेड है नियरेस्ट हंड्रेड में देख लेजिए माल लेजिए यह डिजिट है कि अब नियरेस्ट हंड्रेड कहरा है तो हम कहां देखिए लेकर यह टैंस है यह डिजिटली प्लेस करें तो यहां पर टैन हो जाएगा आप अब हमने बताता अगर नियरेंस्ट एंड्रेड कह रहा है तो एंड्रेड में दो जिरो आती है तो वंस और टैंस प्लेस की जो डिजिट होंगी में दोनों जीरो हो जाएंगी आंसर में ठीक है जी तो यह नाइन अंड्रेड नाइन टी एक थाउजड के नियरेस्ट है और देख लीजिट अब यह अब यह जिस अब यह ना इसे भी निकालना है तो कहां देखेंगे टैंड प्लेस पर एक पहली प्लेस पर देखता है क्या निका हुआ है थ्री तिरी कहां ता है जिरो से फॉर के आता है ना जिरो से फोर के बीच में तो हम ड्रेस डिजिट में कुछ भी प्लस नहीं करेंगे जो प्लेस है नेक्सक कुछ भी अंधे कोईरो चेंज कर देगे ठाएंगी ऑन्रेड के रहा सब्सक्राइब थो यह जिरो आएंगी क्योंकि टैंड में एक जिरो आती हैं ऑन्रे इसमें नहीं होता तो 500 जो फाइवंड्रेड नंबर है वह फाइवंड्रेड के नियर एस्ट है ठीक है जी देखिए कितनी आसानी से हो रहा बस आपको यह बात है याद रखनी जीरो सब हो रहा है यह फाइब से नहीं है तो नेक्स प्लेस में वन प्लस कर देते हैं और नहीं प्लेस में वह जो नेक्स प्लेस में कुछ बैट नहीं करते हंड्रेड के रहा तो ऑंसर में दो जिरो आएंगी थाउजन के रहा तो तीन आएंगी बस इते एक सी बात है तो आप नेस्ट हो देख लिए अगर थाउजन के रहा लिए आप थाउजन कहते रहा थाउजन क्या रहा तो वन एक पेढ़ पर यह तो रहे अगर नेक्स प्रेस में कुछ भी एड़निंख पोर अजिश्ञ था थाउजन जाएंगी वन्स टैंस और अंडर्ड प्लेस की जो डिजिट है में सब जीरों में बदल जाएंगी कि और देख लीजिए कि अब यह देख लीजिए वन्स टैंस हंडर्ड तो अध्याय सब्सक्राइब डिजिए कि यहां पर क्या एसे भी नहीं जी बीच में आता है तो नेक्स्ट जो मारी प्लेस है उसमें वनिप्लस कर देंगी तो यहां तिरी ओजाएंगे जो बाद की टीजिट है विसे माएंगी अगर प्लेस करेंगे अब थाउजेंट के रहा तो वनस्टेंट सोर अंडर्ड तीनों की तीनों जीरों में चेंज हो जाएंगी तो इसी परकार आप जो आगले नेक्स्ट कोश्चन है ताउजेंट है लैक है कही जग भी निकाल सकते हैं इसी परकार नियम यही रहेगा ठीक है जी नियम यही रहेगा अंसर का आपको पता ही चल गया कि भाई टैन है तो एक जीरो आगे अंसर में हंड्रेड है टू आएंग जीरो ठीक है जी तो जीरो सा आप देख सकते हैं कि आपका अंसर सही आ रहा है नहीं तो सबके कोई भी कोश्चन और राउंड ओप को उसमें जीरो जरूर आनी है तो उमीद है कि आपको एक कोश्चन जो मैथड है यह तरीका है यह आपको समझ में आया होगा और यह कालना तो तो अगर जीरो से फोर है तो नेक्स्ट प्लेस्ट जो है उसमें कुछ बैड नहीं करेंगे तो उसमें वन एड करेंगे की कहां जीतनी जितने प्लेस की कह रहा हूं उतनी जीरो आप answer में लगा देंगे ठीक है जी तो आप जो exercise आपकी 9.1 है उसके कुछ question करके देखते हैं ठीक है question question number one estimate the sum to the nearest tense verify by actual sum ये question है देखिए अगर आपसे estimate आ जाते हैं estimate से फिर वो आपके first class के हो second के हो, third के हो, fourth के हो, fifth के हो sixth के हो तो आप इसी method के दोआरा सभी standard के estimate कर सकते हैं round कर सकते हैं ये जरूरी नहीं है कि फिर फोर्ट class में ही लागू होता है अगर आपने से कोई चीज सी क्लियर वो sixth, seventh ये बड़ी class में आ रही है तो आप वहाँ पे भी उसे उसी method से soul कर सकते हैं orchestrant तो देखिए हमने अगर हमें जो भी बात हैं हमने आपको बताई थी अगर आपके में याद हैं तो कोशन कितने आसानी से हो सकते हैं देखिए तो nearest आपको 10 निकालना और इसने कहा कि बही एक्चुल जो महरास समय उसे भी कीजिए एक्चुल क्या है तो पहले हम इसे ऐसे लिख लेंगे box में अब इसे लिख लिख लिए अब इन्हें आड कर लिए यह एक्चुल है कितने होगे 11 31 9 110 और 770 तो यह हमारा एक्चुल है अब हम इसे क्या करना हमें इसलिए 10 करना तो देखिए यह बंस है और यह टैन करना तो हम प्लेस पर देखते हैं क्या लिखा है वंस प्लेस पर लिखाया जी 5 ठीक है 5 लिखाया तो नेक्स्ट प्लेस में करें कर दिया जी तो सब्सक्राइब निकालना तो आंसर में निकालेंगे तो सभी आंसर में जीरो आएगे बंस वाइप प्लेस होगा तो यह हो जाएगा तैन आरवबंस प्लेस प्लेस इसमें प्लेस होगा तो यह होजाएगा तो देखना इस्टुएंट कितनी आसानी से हो गया ना बस आपको दो तीन बाते ही याद रखनी है अब देखिए तू फाइल सेविन तू थ्री जीरो एड़ कीजिए सेविन एट फो कर दिया एड़ करना आप साथ ही है अब देखिए पिलेश पर क्या है से विन से यह नहीं है तो जो नेश्ट प्लेश्र हमारी उसकिया कोई तो टॉंटी फाइव हैट टॉंटी शिक्स हो जाएं कि तो जीरो होगी सम्वें यहां जीरो एग जीरो बन सब्सक्राइब़ के पीश माती है तो अगलीजिट कुछ बै तो श्रॉंट यह इसका आउंसर हो ठीक है जी अब नेस्ट देख लेक्ता है यह साही नियरेस्ट 10 है है तो 3106 मैं एंड कर दीजिस 773 अबन हम क्या सीख रहे हैं हम श्रॉंट करना तो नियर्स टैन पर स्वर्ड देखते हैं यह बियाट नहीं हो नहीं और थार्टी वन का ठाटी वन आएगा जीरो यहां पहले सही है तो जीरो की जीरो रहेगी अब यहां से भी नहीं वन प्लेस पर तो टैन प्लेस को बन प्लेस हो जाएगा और वन स्टीस में जीरो रहेगी हो गया जी अब यहां से फैन्य वन पॉर एट ट्री ठीखें में अब प्लेसर लीजे 10 12 12 और फाइव फोर है अब हम इसे मेरे स्ट करेंगी जीरो सब पर चुर खोर के बीच है तो अगले संक्या में विधी डिजिट एड्रियो है उने की सबीं की जायों और वांस पलेस जो इस बार 8 है तो यह टाल प्लेस में वन मान के जाएगा जाएगा कि और वंस प्लेश्टर की जो डिजिट है वह जीरो मेरे तो यह आंसर आगया दोनों का सेंग सेंग आंसर आपको करने आ रहे होंगे आप समझें से 20 005 पहले एक्सुल एड़ करते हैं 520 8 अब इसने और सटैं करते हैं 10 प्लेश्टर किया रहा तो उन सप्लेश्टर देखें, जीरो है तो सेंगी रहे हीजी सेंग कोई चेंजिंग नहीं हो पना है अगली संध्यों कुछ भी आड नहीं हुआ यहां पर 5 है वंस प्लेस पर तो 10 प्लेस पर जीरो आए जीरो वन एड़ करेंगे तो वन ही हो जाएगा और जी वंस प्लेस पर जीरो रहेगी याद रखें इस बात को अगर नियर स्टेंस है तो जब राउंड ओप करते हैं तो वंस प्लेस की डिजिट जीरो में चेंज हो जाती है बढ़कवल चाले डिजिट प्लेस की मैं चेंस ऑन हीरो बढ़ति आए अंति हो त्युकवल 2 जाए 151 P来श क्या एब और है तो अगली डिजिट में अगली प्लेच में प्रस नहीं होनेगा और उसे जीरो महलें पर तो बन मानके स्ट्माइब देना सेवई हो जाएगा वन्स प्लेच जीरो हो जाएगा फॉर है तो इसे जीरो महलेगा अगे नहीं होनेगा तो जी ये हो गया तो ये कुश्च नुम्बर वन था आपका कम्प्लीट हो गया आपको उमीद है जो ये तरीका हमने बताया आपको ये आपको समझवाया होगा वह काफी आड़ पड़ता है नंबर लाइन पर सो करना उसे देखना उसे समझना तो थोड़ा डिफिकल्ट होता है और यह मैथड बस दो यह बात याद रखनी है वह वन स्प्लेस पर पूछ रहा उस पर कौन सी डिजिट है फोर से जिरो से पूर है तो अगली डिजिट में पहले तो अमिन याड कर लेते हैं इस लिए हम फ। हर तो एड़ मेज़िक ने कालना प्रेंट कहरा है तो आप कों से कि रहे हैं चाहित पूछ रहा है तो आप टैंडड प्लेस पर क्या लिखें गीए जीरो सा पोड bargain है तो आप देख रहे हैं कि यहां जीरो से 4 के बीच की है 3 है तो 3 है तो अगरी जो प्लेस को सेम का सेम लिखेंगे हंड्रेट कह रहा है तो 110 की दोनों डिजिट 0 में चेंज हो जाएंगी ठीक है जी अब नेस्ट देखिए इस पे भी 10 प्लेस को 3 है तो यह भी आते कुछ ब्याट नहीं होने का 5 का 5 भी रहेगा और वन स्टेंस की दोनों जीरो दोनों डिजिट 0 में चेंज हो जाएंगी तो 900 आंसर आ जाएंगी अब नेस्ट देखिए देखिए कि कितना असान है है ना फाइव एट फोर फाइव नाइन टू आप शीक्स सेवंटीन अलेवी त्रीक आजी अब देखिए वन स्टेंस अंड्रेड टैन प्लेस पर देखिए टैन प्लेस पर क्या लिख रहा है तो फाइव सनाएंगे बीच है तो नेक्स्ट जो हमारी प्लेसंस में प्लेस करेंगे फाइव मन प्लेस कर दिएखी और वन सोर टैन जो फुमी जो फिर जोती वह जीन में चेंज हो जाएंगी यहां भी नाई नहीं तो यहां फाइब यहां फाइव प्लेस कर दिद स्किल्हा घृएगा और यह भी दोनों डुट इंजैन जो जाएंगी ठीक है जी तो यह अंसर आगए आपका तो देखें कितने आसानी साथ 110 एक बर में 30 सुनी में आना चाहिए फिर सभी कोशन अपनाप हो जाते हैं 3 8 9 6 7 6 0 add कर लिजिए 6 का 6 15 का 5 का 16 और 4 यह अगा अब हमेशे ने चांड़ के आना तो इस प्लेस पर देखेंगे नाइन का वनमान के प्लेस में एड करते हैं यह तो यह नहीं हो जाएगा और दोनों प्लेस वन सो टेंस जीरो में यह सिट्स है तो यहां पर यह जाएगा वान इसमें एड करेंगे कि यहां अच्छी जब यह आप राउंड ओप करें अंड्रेड में तो वन सो टैन की जो बीजिट है वह जीरो होनी चाहिए अगर नहीं है तो आपने कहीं पर एक मिस्टेक कर दूए कि प्रीक है थी कि प्रीक होनी थी नहीं है तो आप चाहिए कि चाहिए 9,8,50,17,17,17,4,21,21,232,8,15,15,15,15,18,45,24 9, 24, 2, 7, 8, 13, 31, 10. तो यह हो गया. अग इसे round off कर लेता हैं. तो 10 प्लेस में देखें हम, यह हमाई 10 प्लेस है, 10 प्लेस पर क्या लिए लिए 6, तो इसे next row में 1 add कर देगे, 65 आए तो 66 हो जाएंगे, 110, 0 में change हो जाएगा. 7 है, इधर 1 है तो 8 हो जाएगा, और 1s 10, 0 में हो जाएगा. यहाँ पर 9 है, यहाँ 35 है तो 36 हो जाएगा, और 1s 10, 0 में, change हो जाएगा. 0, 0, 12, 20, 9, 10, 11. 4 है, पर 3 हो, ये 10 ये 1 था यहाँ, यहाँ 1, 1, 1, 2 हो इगा. हुआ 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 है तो इसका अगली नेक्स्ट प्लेस्ट में एड़ करते हैं तो वन वन टू हो जाएगा कि वैल कि फोर्टी तो जी यह हो गए क्याग, क्या वे, शाएगा हुआ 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 फिए 8 कि इसके यह हैं ग़र प्लेस्ट 100 धॉआ कि आदिए तो निदा संडर अगी आपने कोश्य नंबर कुमें किये थे यह कोश्य नंबर 3 है कि इस्ट्वेंट पलस ओ माइनस हो मल्टिप्लाई हो डिवाइड कुछ भी हो अगर आपने एक बार पहले राउंड ओब कर लिए उसके बाद मल्टिप्लाई करो आप प्लस करो मैनस करो मल्टिप्लाई करो कुछ भी कीज़े आंसर तो सही आणा है ना ब रांडोग करने के बाद आप सोचें ये डीजी टमें मिली हुई थी उन्हें आपने प्लस कर दी या सब्ट्रैक कर दिया एड कर दिया है ना या डिवाइड कर दिया है ना तो देखिए 3 5 0 2 8 6 9 यह 10 होगे 10 में से 6 गे 4 अब यहां रहागे 4 तो यहां होगे 14 है ना 14 में से माइनस कर दिया 6 अब यहां पर रहागे 2 2 में से 2 गए 0 सब यह अपने कोश्चन को एक बर एड करके चेक कर ले वेरिफाइब कर ले माइनस की कोश्चन को कि आपने माइनस से किया या नहीं 4 6 10 की 0 के रिवान और जी आपका जो माइनस था वो ठीक होगा अब नियर स्टन्रेट करना तो तैन प्लेस पर देखेंगे नियम वह यह पहले वाले हैं आप आप फाइब है तो नेक्स डिजिट में नेक्स प्लेस में अट करतेंगे और हो जाएगा हंड्रेट है तो बन से जिरो में बदा जाएगे एट है तो तू का थी हो जाएगा और यह भी बदा जाएगे तो वन अंड्रेट आंसर आगे तो किस्ट ऐसे आपको यह कर डिए अब नेक्स देख लिजिए फाइव तू सेविंग तू नाइन थ्री अब सेविंग में से अपने त्री मैनस कर दिए फोर अब यहां होगे जी ट्वेल अब त्वेल में से आप नाइट माइनस कर अब यहां पर आगे पोर में से टू माइनस कर दीजिए फोर और थ्री सेविं और नाइन और थ्री ट्वेल के रिए वन टू तू पॉर और वन फाइव थीक है अब इसे नियरस्ट कर लीजिए टैन्ट प्लेस पर क्या है जी तू तो आगे यह नहीं होने का तो फाइवध यह जाने अब यहां पे नहीं है तो वन एड़ करेंगे टू मां ठीरी हो जाएंगे लिए और यह आपका अफ्राब्ल。 अब कोश्चन नंबर स्यूंवे थोड़ी सी प्रोब्लम है क्या प्रोब्लम है क्योंकि इसने दो माइनस की कोश्चन दे दिया दो साहिए आपको मिले विया है जैसे तो इन्हें करने का एक तरीका है आप यह तो इन दोनों को एड़ कर लो और इसमें से माइनस कर लें अगर आप यह बूल जाते हैं है कि दोनों एड़ होते हैं तो आपको कुछ भी नहीं करना जो यह डिजिट है इसे यहां लिखिए अब जो इसके निचे वाले डिजिट है से यहां पर लिख दीजिए अब आप इन्हें माइनस कीजिए तो क्या हो गया यहां पर आलेवीन हो जाएगा अरेवीन में से आपने तरी माइनस कर दो कितने बचेए एक एक साज़े टैनले एक साज़े नाइन टैनलेवीन अब यहां पर तू रह गई अब यहां भी नाइन में से से मैंस कर दिया तू अब सिक्स में सब तू मैंस कर दिया फोड एड करके देख लिए अलेवीन केरीवन शिक्स एट और नाइन सब्न तू नाइन तू और फोर शिक्स ठीक हो गया यह आपका अब आप इसे क्या करेंगे आप इसे रांड डॉप कर लिए तो टैन प्लेस पर देखना है यह जिए नाइन इधर चाहे सिक्स्टी नाइन और वन सेवंटी और टू जीरो वन स्टैंस कि तू जीरो होएंगी अब यहां क्या है इसिक्स है यह तूंटी सेविन है वन मान के इस इसमें कर गया टूंटी एट हो गया है जीरो जीरो टैन हो गया है तू सिक्स नहीं फोर तो अब यह हो गया अब जो यह आंसर आया है ना कि इसमें से माइनस करें थ्री टू एट जीग्छे है युद्ध ट्वैज फॉर विच्छाट अब यहां रह गये थे वाल में यह तूंवाने से थिर्षत लेड़ेशन होगे था एंड़िए स्सिक्स कर दिये नाई अब यहां रहे हैं तो यह अंसर आगा है इसका अभी नियुक्त करें कि प्राइब करें टैन प्लेस पर देखना है तो आगे प्लेस नहीं होनेगा अब यहां पे एट है थार्टी टू है तो थार्टी थी हो जाएगा अब माइनस कर दीजिए जीरो जीरो कितने हो गए गी तो यह हो गए तो इसका अंसर क्या आगा थी अग नेक्स देख लीजिए अग नेक्स देख लीजिए एक बार दुबारा समझे ले रहे हैं कि देखिए स्टुएंट हमने पहले डिजिट लिखी के इसमस्या माइनस की माइनस कर गए आंसर आप जो आंसर आया उस में सब्सक्राइब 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 तो यह देख लीजिए तो वन की 10 1 2 6 माइनस करेंगे 10 और 6 डेफ एंपों यहां रागे वाण नाइन के यहां आगे 0 ऑट्याण उगे 10 होडेफ एंगे 9 अधैन यह वाण आख लाई सब्सक्रां अब जो भी आंसर आया इस ही आंसर में से हमने क्या करया यह जो लाश्ट की डिजिटल से माइनस कर ली तो इधर क्या रह गया तू शिक्स थी वाइं अब हम ही ना राउंड ओप कर ले है अब है अब है अब है अब है अब है तो अब जो गया अब इसमें क्या माइनस करेंगी अब है यह वाइन लिजिटल माइनस के इसा राउंड आप करेंगे अब अब है अब है अब है अब है तो जी कर दीजिए अब अब है यहां तरी है तो यह रहेगा जीरो जीरो फोर वन तो यह आंसर आगा है ध्यान रखेंगे अब डिजिट को राउंड रोड करना है बस फिर माइनस करना हो या प्रेस करना हो ठीक है जी अब नेक्स्ट कोशन जेक लीजिए यह वाला सेविन फाइव टू वान सिक्स टू सेविन वान पहले ने माइनस कर लेंगे यहाप अलेविन होगे अलेविन मेंसे सेविन माइनस कर दिया फोर वन रह गया वन प्रेस वन गये जीरो फाइव मेंसे टू गये थ्री और सेविन मेंसे शेश गया बढ़ अब जो भी आंसर आया इसमें से लास्ट वाइव टीट माइनस करेंगे हुआ हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है है अब यह एक्च्वल सम तो हो गया हमारा अब राउंड वाला तैन प्लेस पर देखने तू है जी तो सेंटी फाइल सेंटी फाइल करने रहेगा वन स्टाइस की डिजिट रहेगी अब वान है तो यह भी सेम का सेम रहेगा है अब यह अब क्या माइनस करना इसमें से कि इसे राउंड ओप करें है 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 यह सिक्षण राड़ी रह जागा है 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 तो जी आंसर अगया अब नेक्स देख लिए जिए अब जो अंसर आएगा इसी अंसर में से हम लास्ट डिजित को माइनस करेंगी कि अब इन्हें राउंड ओप कर लिए है है वंस प्लेश टैंस प्लेश प्लेश पर क्या है जीरो तो टार्टी सिक्स ऐसे रहेगा इसमें आड़नी होने का कुछ भी वन स्टैंस की जो डिजिट है जीरो में बतल जाएंगी अब तिरी एस्ट्रेंट यह भी एड़ नहीं होनेगा यह अंसर आगे अब इस अंसर में से हम लास्ट वाड़ी डिजिट मैच करें इसे राउंड ओप करें एट है टैंट प्लेश पर एट है तो नेक्स्ट प्लेश में प्लस होजेगा शिक्स हो जाएगा यह तो यहां पर दिकना हो गया पॉर्टिन हो गए पॉर्टिन से शिक्स माइनस कर दिया एट हागी अर्यूज़ आप को के स्ट्रेंट तो यह कोईशन इस परकार होगी कोईशन नमर पॉर्टिन से इसी परकार होगा उसे भी देख लेता हैं यह तो यह तो यह तो लोगाई तो यह तो लह तो यह तो यह तो यह तो कोईशन ओकना होगी को पॉर्टिन देखिए इस्टुरेंट हम सीख चुके हैं चे थाउजांट हो लैको टेन थाउजांट हो कुछ भी हो क्या मैंने कैसे निकालना है ना और यह मैंतर हमें भी पॉर्शन नमर 3 में कर चुके हैं तो देखिए कैसे होगा तो शेवीं एट फोर टू शीक्स वन फोर फाइए माइनस कर दीजिए कितना हो गई तो ट्वैल में से आपने थाउजिओ माइनस कर दिया घर नहींग सब्सक्रा करोड़र्व समस्थन चनारी स्थन अब इस आप सब्सक्राइब निकलबार आप मानेर सथन निकलबार आप मेरे थांगने तो पॉल्चन निकलबार देखिए देखेंगे हंड्रेड प्लेस पर देखेंगे क्या डिजीट है जीरो से फौर यह फाइव से नाई तो इसका वनमान के नेच्ट प्लेस में अड्र याँड हो जाएगा ज्यान रखे थाउजेंड के रहा तो वन स्टेंस और अंडर तीनों ही प्लेस आपकी जीरो हो जाएंगी ठीक है जी अब यहां पर वान है तो आगे प्रस नहीं होने था तो शिच्स तो शिच्स रहेगा तो यह अंसर आपका आगे है तो यह आँसर आपका आगे है तो यह जीरो तो मांस कर लिए अले भीन होगे अले मिज़े 2 माइनस तर्व यह 9 होगे यहां 1 रहागे यहां 4 और यहां भी 4 की कहा जी अब आप इन्हें क्या करेंगे निर अश थाॉजएंट करेंगे तो आप इस पर देखेंगे क्या रिकाए तो नेक्स प्रेस करें यहां से नहीं होगा कि यहां हो जाएगा और यह व्स टर्व ढटेट जीरों में यहां तो आगे पुछ भी प्लस नहीं होगा और यह आपका अंसा आगोड़ एजाए अब नेस्ट कोसम देह लीजे हैं सेविंग फॉर फाइव जीरो थ्री सेविंग एट जीरो माइनस करेंगी इस्टुनेट आप इन दोनों को एड करके इसमें से माइनस भी कर सकते हैं तब भी वही आंसर आएगा अब जो भी आंसर आया आपको उसमें से आपको जो लास्ट इजिट है से माइनस करना तो जी आंसर आए अब इन आप राउड दोग करेंगे अब यहां प्लेस पर देखेंगे यहां प्लेस पर फो रहा है तो ने अश्ट प्लेस में कुछ ब्याड नहीं हो लेगा सेमिंग रहेगा बंस टैंस और अब यहां पर नमानके च्रीम आड कर देंगे पोर हो जाएगा तो यह आंसर आगया अब इसी आंसर में से हम क्या करेंगे जो हमारी लास्ट की डिजिट है से पहले हो करेंगे नियरेस्ट तो यहां पर सिक्स है सिक्स कवर मानके वन में प्लस करते में तू हो जाएगा तो यह अंसर आगया अब नेस्ट नाइन थ्री सेविन फाइल सिक्स टू सेविन सिक्स माइनस करेंगे अब यहां होगे फिप्टीं फिप्टीं में से आपने इतना माइनस कर गया तो क्या बचा है है नाइन में बचीक अब यहां की तने रह गए यहां भी सिक्स रह गें यहां कि सिक्स्टीं होगे 16 में से आपने 7 माइनस कर गया, भी 9 रह जाएंगे, अग यहां पर 2 रह गये, 0, 9 में से 6 माइनस कर गया, 3, add करके देगी, जो कही निस्टेक तो नहीं होगे, 9 और 6 15, carry 1, 9 1 10, 7 17, carry 1, 2 1 3, 6 3 9, 3 गया, अब जो लाश की जीटा, डिजीटेक से माइनस करेंगे, तो यह आंसर आगे, यह एक्शूल सम है, अब हम क्यों में क्या करना, इसे नेरा स्थ हंड्रेट में चीज़ करने, तो कहां देखेंगे, एंपलेस पर देख, हंड्रेट प्लेस पर देख, अब तीन जीरो लगाएंगे, तो नाइन सेम का सेम रहेगा, इसमें कुछ ब्याट नहीं होनेगा, वन स्टैंस और अंड्रेट बाड डिजिट जीरो चेंज हो जाएंगी, तो इसमें कुछ ब्याट नहीं होनेगा, तो यह अंसर आ गया, अब इसमें सेम क्या कर गई, इस वाली को मैनस करके करें, तो अंड्रेट पर इसमें जीरो है, तो कुछ ब्याट नहीं होनेगा, तो यह अंसर आपका आ गया, और क्यूस्ट्रेट, 88099-80173 जब यह सेकंड डिजिटल लिखता है, पलस माइनस में, वह हम ऐसा मंस की साइट से रिखनों सुरू करते हैं, ठीक अली, अब आप इसमें माइनस कर लिए, वाइन नाइन जीरो, फाइव, यह माइनस करते हैं, तो फाइव, जीरो, नाइन, नाइन, वान, बैसे आपको यह डिजिट माइनस कर लिए, वन, शीक्स, नाइन, फाइव, तू, वन मैसी 1 मनस क कर लिए, जीरो, नाइन मैसी 6 मनस कर लिए 3, आप डू, एह यह आज आए, अब क्या कर लिए आब इसे? अब आपिसे थाउजन केंगे रांडी ताउज़न केंगे तो एक यह थिएंटर नहीं होदेगा फिर बन है तो चांटी सेमें बाद में बिएट नहीं होनेगा डालान है को यह घुख दो जाएगई सब्सक्राइब तो सब्सक्राइब कर लेंगे तो इसके अंड्रेट प्लेस पर क्या है जो हो जाए तो बंस थैंज संदें फंड्र प्लेस पर नार वीजिश होजागा हान माइज कर लिए जी रह जीड जी रह जी हो यह गया विन ऐसे श्क्राइब कर लिए काई तो तो में से टूल गए टू टीक है जी तो एक कॉस्टन हो गया आपका अब लेच्ट देख लेजिए सिच्छ नाइन एट जीरो टू ट्री एट फाइट वाइन से टू गए एट यहां रागे सेविन से ट्रीक है फो एट मैंसे नाइन से एट गए वन आपाइब सिक्सक्राइब और सिक्सक्राइब चॉए तो आप इसे एड करके चेक कर सकते हैं एट रू टैंग अजी ट्री एर वन और फोर एट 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 रवन नाइन फाइवर वन शीक्स अजी वह शीक्स बिल्कुल सेग मैनस ही रहा इस इस वन वन फोर एट टीक है जी अब लाश्य डिजिक्स मैनस करेंगी एट सेविंग शीक्स वन कर देज्व जीरो यह पौटिन अबहुति मीनस करके से इसरे टैन्म से शिक्स मैनस करके फोर रह गए और इदर भी यहां भी टैन्म होगे टैन्म से माइन और यहां लेके फाइव लोगे तो एक बाहरी से चैकर लेते हैं तो जी देख लीजे, 088, 77, 14, करीवन, आजी, 4 और 6, 10 और 11, करीवन, 9, 110, और 11, करीवन, 5 और 16, ठीक हाँ, आज इसे, राउंड एक कीजिए, तो अंडेट प्लेस पर देखेंगे, अंडेट प्लेस पर क्या है, 9 है, इधर क्या है, 66 है, तो बने रहे होगा, 67 हो जाएगा, और इसकी 3 जी, अब 8 है, और इधर 5 है, तो 5 है, 1 प्लस कर देंगे, 6 हो जाएगा, अब माइस तरहें, 0, 0, 0, 1, 6, 6, 1, 0, 0, अब इस वाले को भी राउंड ओप कर लेंगे, 100 प्लेस पर, 1 स्टैंस, 100, 100 प्लेस पर 6 है, तो बने इधर एड़ कर देंगे, 2 हो जाएगा, तो यहां 11 होगे, 11 होगे, 2 मैनस कर दिया 9, और यहां 5, तो इस्टुएंट यह अंसर आपका, आगए, कि कहा दी, तो इस्टुएंट इस परकार आपकी जो एक्सरसाइज 9.20 वो कंप्लीट हो गई है, जो इस्टुएंट है, राउंड ओप है, मैं आपसे यकीन है कि आगए होंगे, एक बार अच्छी तरह ध्यान से उन्हें देख लें, अपना भी करके देखें, एक बार पढ़ेंगे, अगर कोई कोई कोजिशन नियर एस टैन कह रहा, तो उसके आंसर ने जीरु आएगी, 100 कह रहा तो अनसर में 2-0, 1000 कह रहा तो 3 आएगी, है ना, 10,000 कह रहा तो 4 आगी, अगर जी रोसाए, 4 है, तो अगली नेक्स्ट जो प्लेसस में 1 प्लस नहीं करते हैं, अगर फाइब से नाइन है तो जो अगली प्लेसस में वन एड़ कर देते हैं और के सिर्फ इतने ही नियम में आपको याद रखने हैं और यह सारे एक्सेसाइज आपकी आसानी से हो जाएगी और फिर भी अगर आपको लगता है कोई कोई कोश्चन ऐसा है जो आपको सुझ में नहीं आ रहा तो उसके लिए आपको मेसेज कर सकता है कि अगर आपको यह मैथड अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट भी जरूर कमेंट में अपनी राइब भी जरूर दें ऑक इस्ट्रेंट थैंक यू पूलाझ झालाझ।